नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष ज़रा हट के, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. सूर्य का राशि परिवर्तन 17 सितंबर से 17 अक्टूबर कन्या राशि में रहेगा। इसी राशि में रहते हुए पितृपक्ष पड़ता है। भाद्रपद माह पितृपक्ष हमारे पितरों का पक्ष होता है, इसी राशि में रहते हुए पड़ता है। इस बार 20 सितंबर से 6 अक्टूबर तक पितृपक्ष है। 17 को सूर्य संक्रांति हो रही है। हमारे पितरों के लिए सूर्यदेव अपनी रश्मियों से, अपनी किरणों से अमृत वर्षा करते हुए उनको मोक्षगामी बनाएं, समस्त प्रेत आत्माओं को मुक्ति दें। हम ऐसा प्रभु सूर्य से प्रार्थना करते हैं। हे दिव्य शक्तियां, हम आपका आवाहन करते हैं, हमारे समस्त पितरों को, इस धरा के समस्त पितरों को आप मोक्ष परम धाम प्रदान करें। मित्रों, तीसरे, ये तीसरा सत्र है जब गया जी में हम आप सबके साथ पिंडदान कराते हैं। किसी जन्म का पुण्य हमारा है कि हम माता-पिता के आशीर्वाद से न केवल अपने पितरों का अपितु वसुधैव कुटुंबकम के सूत्र पर आधारित इस पृथ्वी के आप सब जितने भी हमारे दर्शक भाई बहन हैं, उन सब के पितरों की तृप्ति के लिए हम निमित्त बन रहे हैं। यह हमारे लिए परम सौभाग्य की बात है। अरे कोई एक पिता का तो कर ही नहीं पाता है और वो नाथ, वो परम पिता हमसे इतने पिताओं का करा देते हैं, तो हम तो बेहवल हो जाते हैं। हम, हम अपने आप को धन्य समझते हैं कि प्रभु किस जन्म का हमारा पुण्य था जो इतना हमसे हो जाता है। खैर, आज सूर्य पर विशेष चर्चा है। सूर्य संक्रांति है। आप हर राशि पर इसका प्रभाव क्या पड़ेगा इसकी चर्चा पहले कर लेते हैं और जानकारी दे दें कि इस आयोजन में जो इस बार 30 सितंबर से 6 अक्टूबर तक है, इसकी बुकिंग की अंतिम तारीख 15 सितंबर हो चुकी है। बस आपके पास अब 5 दिन और बचे हैं, इंतज़ार मत करिएगा, बस इससे अधिक मैं कुछ नहीं कहूँगा। बात कर लेते हैं सूर्य परिवर्तन का।
मेष राशि, आपके पंचमेश होकर के छठे में आएंगे। समस्त शत्रुओं पर आप जीत अर्जित कर लेंगे, कोई दुश्मन आपके आगे टिक नहीं पाएगा। रुके धन की प्राप्ति का प्रयास करिए, गुप्त शत्रुओं को दबाने का प्रयास करिए, कोर्ट कचहरी जो चल रहे थे उसको फटाफट निपटाने का प्रयास करिए। वृषभ राशि, पंचम में पंच, वृषभ राशि के पंचमेश होकर के छठे में आएंगे, सिक्स हाउस में। पंचमेश कहाँ है? <laughs> चतुर्थ के स्वामी है। वृषभ के लिए फोर्थ हाउस सिंह राशि, उसके मालिक होकर के आ जाएंगे कन्या राशि में, पंचम भाव में। क्रोध बढ़ेगा, बच्चों को लेकर के कुछ अप्रिय समाचार मिल सकते हैं, मानसिक रूप से कुछ तनावग्रस्त रहेंगे। काम बन जाएगा, लाभ के अवसर मिलेंगे। एकादश भाव पर इनकी पूर्ण दृष्टि रहेगी, लाभ के अवसर बनाएंगे, वाहन का सुख देंगे, मकान की चिंताओं से मुक्ति देंगे, विदेश यात्रा के अवसर खोलेंगे। मिथुन राशि, चौथे भाव में प्रवेश कर रहे हैं पराक्रमेश होकर के। गुप्त शत्रु हावी होंगे, वाहन से चोट चपेट की संभावना है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम कुछ खराब हो सकते हैं, कोई दोस्त धोखा देगा, प्रसिद्धि प्रभावित हो सकती है, सतर्क रहने की आवश्यकता है। कर्क राशि, द्वितीयेश होकर के थर्ड हाउस में मेहनत से धन आएगा, मेहनत करने के लिए प्रेरित करेंगे, कोई बुजुर्ग का, का साथ मिलेगा, लोन आदि के प्रभाव ठीक हो जाएंगे, जो सैंक्शन हो जाएगा। बाहर जा सकते हैं, विदेश जाने के अवसर मिलेंगे, प्लस धार्मिक यात्राएं कराएंगे। सिंह राशि, सेकेंड हाउस में आ रहे हैं, अद्भुत समय रहेगा, धन की अप्रतिम स्थिति बनेगी, थोड़े से मनी माइंडेड होंगे आप, वाणी में ओज बढ़ेगा, तेज बढ़ेगा, परिवार में नए मेहमान का आगमन हो सकता है, रुके धन की प्राप्ति रहेगी, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। कन्या राशि, व्यक्तित्व में निखार आएगा, चमक आएगा, बाहरी लोगों से मदद मिलेगी, पुराने प्रेम के वापस आने की संभावना है, शिक्षा में मन लगेगा, प्रमोशन की संभावना है, विदेश के अवसर मिलेंगे, विदेश में जॉब करते हैं तो प्रमोशन की संभावना है। तुला राशि, तुला राशि वालों के लिए बारहवें में इनकी उपस्थिति रहेगी। बारहवें की उपस्थिति थोड़ा सा गड़बड़ होता है, महिलाओं के लिए पथभ्रष्ट होने की संभावना बनती है, पुरुषों के लिए बाहरी लोगों से धोखे की संभावना बनती है। ध्यान दीजिए, सावधान रहिए। जो भी बाहरी तत्व आपसे मिलने आता है उसको फिल्टर करके फिर विचार करिएगा।
वृश्चिक राशि दसम भाव में है, अद्भुत, वृश्चिक राशि के लिए लाभ स्थान पर है, अद्भुत समय रहेगा। दशमेश होकर के लाभ स्थान पर है। प्रमोशन, धन लाभ, वाहन, मकान का सुख, हर प्रकार की शुभता वृश्चिक राशि वालों के लिए यह परिवर्तन छप्पर फाड़ के देने वाला है। धनु राशि भाग्येश होते हैं और दसम स्थान पर आए। मूल त्रिकोण और केंद्र का संबंध विलक्षण समय है, आपके लिए बहुत सारे रास्ते खोलेंगे, रुके काम बन जाएंगे, मानसिक मजबूती मिलेगी, धन वैभव यश कीर्ति की प्राप्ति होगी, बड़ी समस्याओं से मुक्ति मिलने की संभावना है। प्रबलता के साथ आगे बढ़ेंगे, शुभता आपको हर कदम पर मिलेगी, परेशानियों का अंत होगा, शमन होगा। मकर राशि आपके लिए थोड़ा सा समय मुश्किल वाला है। आठवें के स्वामी होकर के भाग्य स्थान पर आ गए हैं। भाग्य में हल्की सी कमी आएगी, ज्ञान दबेगा, गलत निर्णय ले लेंगे, गलत कदम बढ़ा देंगे, अपनी वाली करने के चक्कर में नुकसान उठा लेंगे। ध्यान दीजिएगा, सावधान रहने की आवश्यकता है। कुंभ राशि छठे भाव में आएंगे सप्तमेश होकर के। पति पत्नी के बीच जबरदस्त ले धड़ाधड़ ले धड़ाधड़ ले धड़ाधड़ ले धड़ाधड़ ले धड़ाधड़। ओहो, कुंभ राशि वालों के लिए खतरनाक स्थिति पैदा करने जा रहे हैं भैया। अष्टम भाव में आ रहे हैं सूर्य, सावधान कर रहा हूं। मुझे पता है कि आप में से सत्तर फीसदी लोग कहते हैं कि मैं डरा देता हूं, लेकिन मुझे पता है कि मैं बता देता हूं, जता देता हूं, आगाह कर देता हूं। डरना आपका व्यक्तिगत स्वभाव है, डरना एक स्वभाव है। स्व माने अपना, भाव माने विचार। डरना एक स्वभाव है। आप डर जाते हैं, मैं सिर्फ बताता हूं। जो निडर होता है वो तो नहीं डरता है। और मेरे बताने का भाव भी यही होता है कि मैंने सिर्फ बताया है, इसीलिए मुझे बार-बार बोलना पड़ता है। जब कुछ कायर लोग, का पुरुष लोग, कायर लोग, का पुरुष लोग जब लिखते हैं कि आप डरा देते हैं, आप तो डराने का काम करते हैं, डर का खेल खेल रहे हैं। अरे नामुराद, हमने बता दिया कि ये आग है, तुझे जलाने से बचा लिया, तो हम, हम गलत हो गए। दुष्ट कहीं के, पकड़ के बीस मुक्का वही पिठिया भाका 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 भाक हो रहे तो दाएं में दिमाग सही हो जाए। बौखल ससुरे। खैर, ये मोहब्बत वाला बात, बात है। कुंभ राशि के लिए बीबी और बीबा में, मतलब पति पत्नी में खूब धमा चौकड़ी मचेगी, खूब उठा पटक होगा। अगर कुंभ राशि के हैं, ध्यान रहिए रखिएगा।
बहुत तगड़ा उठापटक होने वाला है, पहले ही बता दिए, क्योंकि मंगल की भी स्थिति सूर्य के साथ है, अष्टम में जा रही है, तो अष्टम भाव सप्तम से द्वितीय होता है और सप्तमेश खुद कुंभ वालों के लिए सूर्य होते हैं। एनीवेज, अब क्या कर सकते हैं, उसमें कुछ कहा वहा थोड़ी जा सकता है, कुछ नहीं हो सकता है। मीन राशि बाकी जगहों पे ठीक रहेंगे, पैसे वैसे की दिक्कत नहीं रहेगी कुंभ वालों के लिए, परिवार वरिवार बस एक ही दिक्कत है पति पत्नी, अगर आप मैरिड हैं तो। मैरिड नहीं है तो एवरीथिंग is fine. थोड़ा सा हीट अटैक हो सकता है, कुछ गुप्तांगों की दिक्कत आ सकती है, सेक्सुअल डिज़ायर्स कुछ बढ़ सकते हैं, ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, ये मतलब ठीक है, मैनेज हो जाती हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। जो मैनेज नहीं होगा वो हमने बता दिया। और अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो वहाँ पर भी समस्या है। मीन राशि सप्तम में आए हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा, आपके लग्न को देख रहे हैं, राशि को देख रहे हैं, मीन राशि वालों को देख रहे हैं कन्या में बैठ करके, तो मजबूती आएगी, आपको कोई समस्या नहीं है। थोड़ा सा एग्रेशन बढ़ेगा, क्रोध बढ़ेगा, बट ऊर्जा तो रहेगी ही, तो उस ऊर्जा का लाभ लेंगे आप और आगे बढ़ते चले जाएंगे। ये रहा ओवरऑल कन्या राशि में सूर्य के परिवर्तन का फल। आगे हम बताएंगे आपको कि सूर्य मंगल की युति का क्या फल मिलेगा, ये भी हम बताएंगे। इंतजार करिएगा हमारे अगले वीडियो का, अगले कार्यक्रम का। एक बार पुनः बताते हैं कि 15 सितंबर तक मात्र रजिस्ट्रेशन चल रहा है, समय मत गंवाइएगा, जल्दी करें, अपने पितरों को कुछ तो दे दें। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।